नमस्कार, स्वागत है अपता ग्राइड नियूस में मैं हूँ आपके साथ आरजू नगरिय निकाय चुनाओ को लेकर प्रचार के लिए कुछ ही दिन बचे हैं मौसम के बदलने के बाद भी राजनीती सरगर्मी बनी हुई है कोरिय जिले के पांच नगरिय निकाय में भी चुनाओ प्रचार चल रहा है आज इस नगरिय निकाय चुनाओ के प्रचार करनी प्रदेश के राजस्व मंत्री जय सिंग अगरवाल भी पहुँचे और नुकर सभा करने के साथ ही वोडो में भी पैदल चलकर कॉंग्रेस प्रत्याश्यों को जिताने की बात मतदाताओं से कही राजस्व मंत्री जय सिंग अगरवाल ने प्रचार के दोरान कहा कि प्रदेश में कॉंग्रेस की सरकार है यहां सांसद, विधायक, कॉंग्रेस के हैं इसलिए यहां अध्यक्ष और पारसद भी कॉंग्रेस के बनाए ऐसे में विकास कैसे नहीं होगा मुझे बताईए मंत्री जय सिंग अगरवाल ने इस दोरान पूरे कॉरबा लोगसभा छेत्र में कॉंग्रेस प्रत्यासियों के जीतने का दावा किया उन्होंने कहा कि कोर्बा नगर निगम और चिर्मिरी नगर निगम सहित हर नगरी निकाय चुनाओ में कॉंग्रेस जीतने वाली है। कुछ लोग बैठ चुके हैं कुछ लोगों समने अपील कर दी है कि आप लोग बैठ आज तक का टाइम उनको दिया गया है। अगर नहीं बैठे कि उनके खिलाब जो है सब्सक्राइब करेगा। दूसरी चीज यहां कोरिया जिस्टिक में हम लोगों ने कौंगा पानी जगरा खांड लेंदरी तीनों जगे दोरा किया। उसके बाद मनेंदर्गड में बैठे कोई वहां तो हम लोगोंगा पानी में तो वाड़ों में भी गए थे। काफी अच्छा उत्सा वहां देखने को मिला और ऐसा लगता है कि वहां हमारे सरवादिक पारसद जीत के आएंगे। तो मनेंदर्ग में भी थोड़ा सा नगरपाली का प्रेजेंट में हमारी कांग्रेस की है। और ऐसा लगता है कि सरकार है तो उसका भी लाव मिलता है। सरकार मनें तो एक अद्ध्यक्स का जो मामला होता है क्योंकि पारसद जीत जीत चुनेंगे। यह फैसला बाद में होगा है यह हमने बता दिया है कि उससे में संगतर्म, विदायक, सांसर, प्रवेक्च्छा को मिलके तेह करेंगे कि किसको अध्यक्स बनाया जाए। तो इसलिए मुझे पूरी उमीद है कि यह मनें द्रड में भी और सभी जगे कांदर इसके द्ध्यक्स बनेगे।